Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं Malai Kulfi की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे बनाने के लिए आपको बाहर की किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, घर की चीज़ों से ही ये बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Malai Kulfi. तो इस मज़ेदार सी Kulfi बनाने के लिए सबसे पहले हम 1 लीटर दूध को गर्म कर लेंगे। गर्म करके हमें इसे 1/4 होने तक पका लेना है। वो घर की ही चीज़ों से, जैसे कि टाइटल से जाहिर है घर की चीज़ों से बनानी है, तो ज़्यादा चीज़ें इसमें मैं कुछ भी डालूंगी नहीं। ये 1 लीटर फुल क्रीम मिल्क है जिसे हमने रिड्यूस कर दिया है। अब ये 1/4 बाकी रह गया है, देख सकते हैं आप कितना बाकी है। तो मैंने इसे काम करते करते ही ऐसे ही स्टोव पे रख दिया था और ताकि ये रिड्यूस हो जाए, और साथ साथ में मैं इसकी थोड़ी थोड़ी देर से इसकी मलाई भी इसे इस तरीके से निकालती जा रही थी, स्क्रेप करती जा रही थी। तो देख सकते हैं आप, मलाई वाला गाढ़ा दूध बनकर रेडी है। अब इसका कलर भी काफ़ी चेंज हो गया है। अब मैं इसमें शक्कर ऐड करूंगी, नहीं डालना है। देख सकते हैं आप ये कितना गाढ़ा गाढ़ा दूध मलाई वाला रेडी हो गया है। तो शक्कर भी बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है। एक बड़ा चमचा मैं इसमें शक्कर ऐड करके चक्कर देखूंगी, अगर ज़रूरत पड़ी तो और डाल दूंगी शक्कर। तो शक्कर घुलने तक मैं इसे और पका लूंगी इस दूध को। तो शक्कर अब घुल गई है और शक्कर की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी मीठा है ये। तो अब मैं इसमें 2 चुटकी इलायची पाउडर ऐड करूंगी। अब मैं स्टोव की फ्लेम बंद कर दूंगी और इसे थोड़ा सा ठंडा कर लूंगी ताकि ये रूम टेम्परेचर पर आ जाए। उसके बाद में मैं इसे जमा दूंगी फ्रिज में। तो अब ये दूध काफ़ी ठंडा हो गया है, देख सकते हैं आप, काफ़ी गाढ़ा हो गया है। इसमें मैं थोड़े से काजू और बादाम मेरे पास कटे हुए रखे हुए हैं, ये मैं ऐड कर रही हूँ। और यहाँ पर मेरे पास मोल्ड है, तो इसी की वीडियोस में मैंने बिना मोल्ड के भी Kulfi बनाने की रेसिपी शेयर की है, आप मेरे चैनल पे चेक कर सकते हैं, मलाई मटका Kulfi. अब मैं ये Kulfi का बैटर इन सांचे में डाल दूंगी इसमें। अब मैं इन मोल्ड को बंद कर देके फ्रीज़र में रखूँगी इसे। 4 से 5 घंटे काफ़ी है रखने के लिए। उसके बाद में मैं खोल के बताऊंगी आपको कैसी बनी। एक और दूसरी रेसिपी है मेरी Kulfi की, आप वो भी चेक कर सकते हैं Pure Cooking चैनल पे, मलाई मटका Kulfi के नाम से। तो इसे फ्रीज़र में रख के आती हूँ मैं। तो 7 से 8 घंटे हो गए हैं, मैंने थोड़ी सी Kulfi अनमोल्ड भी कर दी है। तो दो ही चीज़ों से बनकर तैयार है Kulfi. अगर आपको मेरी Kulfi की ये रेसिपी पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए Pure Cooking चैनल को। और मैं आपको दूसरी वीडियो में मिलती हूँ।